इस वीडियो में हम बात करेंगे MSPAC NURSING की merit list से related कुछ doubt बहुत से लोगों को ये doubt है कि first merit list में जिनका नाम नहीं है उनका नाम second merit list में आ सकते हैं तो मैं आपको पताना चाहते हूं कि second merit list नहीं आती जो नाम first merit list में है ये first counseling करा सकते हैं और second counseling करा सकते हैं और जिनका नाम list में नहीं है वो सिधा open round में जा सकते हैं जो first counseling नहीं कराते जिनका नाम इस list में है अगर वो first counseling नहीं कराते तो वो second counseling भी नहीं करा सकते हैं वो सिधे open round में जाएंगे सो मैं आपको बताओं कि second list नहीं आती merit list और जो OPC और EWS है उनके लिए ये notice है कि वो 5-9 तारिक के बीच में अपने certificate को verified कराने के लिए साइट पर डाल दें और जिनके पास certificate नहीं है वो counseling का इंतजार करें जब तक counseling नहीं होती ओपन राउंड तक इंतजार करें एंड जिनका नाम लिस्ट में नहीं है तो वो टेंशन ना लें क्योंकि ओपन राउंड तक इंतजार करें और बहुत से बच्चों को मिल जाता है कॉलेज पिछली 2020 में जनरल के टेगरी की counseling 4000 तक होई थी तो टेंशन मत लीजिए easily मिल जाता है college क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके पास अपनी card certificate नहीं होता इस बच्चे से उन्हें नहीं मिल पाता एंड कुछ ऐसे होते हैं जो नहीं करना चाहते जिनने कोई other college में अच्छा अच्छी rank पर कोई अच्छा course में जाता है तो वह चूज कर लेते हैं nursing यहां पर बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो पेरेमेडिकल करना चाहते होंगे तो ऐसे बहुत सी सीटे वेकेंड रह जाती है तो open round तक इंतजार कीजिए आपको easily college मिल सकता है and discussing about the rank तो यहां पर overall rank देगे यह category rank आपकी separately आएगे और आपका mark seat जो result है वो आपके separately आपको आपके जो login साइड होती है यहां पर आप login करके अपनी सब चीज़े देखते हैं वहां पर admit card की जगर result सो करेगा इस बार जो यूर की category जो है वो rank जो है वो 1336 तक ही है उसके बाद 6657 यूर PWD है और SC की rank गई है 3986 तक and SC PWD 7938 तक है and ST 7957 so OBC की rank इस बार 1669 है इस बार OBC के बहुत से बच्चे है तो ऐसा नहीं है कि OBC के बहुत से बच्चे है तो उनको seat नहीं मिलेगी ऐसा हो सकता है कि अगर OBC की rank general वाले से जादा है तो वहां पर OBC को priority दी जाएगी तो आप चिंदा मत कीजिए general एक बार आप खुद अगरी जो certificate है वहां पर आपकी जो issue date है वह कब से कब तक होनी चाहिए जैसे OBC के लिए 5-6 2020 से 28 दिसंबर 2021 तक होनी चाहिए और EWS के लिए XR 2021 से 28 वारा 2021 की होनी चाहिए अगर इस से पहले की है तो वह वैलेड नहीं माना जाएगा और अगर आपकी जो certificate नहीं वैलेड होता है तो आपको यू आर की तरह दिया जाएगा अगर आपकी वैसे भी इस पार OBC के बहुत से बच्चे हैं और आपकी ओवराल रेंक जनरल से जाता है तो आपको एजली कॉलेज मिल जाएगा तो चिंता करने के ज़र नहीं है तो यहां पर कॉलेज का नाम कॉलेज का नाम देर्ख है जहां जहां पर नर्सिंग है जैसे तेली भोपार भुवनिश्वर डोंगर जोगपूर नागपूर पतना रायपूर रिशिकेश गुरगफूर कल्यानी और भटिंदा जो न्यू कॉलेज है गुरगपूर में भी न वarenward अच्छी को sales exactly और सीάठ ओवर अपने पास निकाल ये अपने पास तो आपको अपने पास सारे ढकिमूंट में हैं यू केका अधिक मुम्निंग में देशिकों ब्लाते और जिसके बास आरे डौकिमेंट नम्मों जाएं तो आपको अपने पास शाही अधिकार द। सन स इस लिस्ट कें व्यू दियर रैंक और मार्किन वेबसाइट एम्स एक्जाम एक इन आफ्टर नेविगेट थ्रो दर एकेडमिक टैब यूजिंग दियर लॉगिन क्रेजियन जिनका नाम लिस्ट में नहीं आया उनकी भी रिजल्ट आएगा उन्हें भी अपने रिजल्ट में अपने मार्क्स और अपनी ऑल इंडिया रैंक देखने को मिलेगी और वो सिरफ ओपन राउंड में काउंस्लिंग करवा सकते हैं तो अभी कुछ बच्चे से होंगे जो एम्स पेसे नर्सिंग और परमेंडिकल 2022 के लिए प्रिपार करना चाते होंगे पर अभी हो सकता है तो अगर नीट लेवल पर चाहितो आपको अपनी प्रैक्टिस को नीट लेवल तक रखनी है इस बार कई ऐसे बच्चे थे जन्नों ने नीट का एकजाम दिया था पर उनका मार्क्स इतना अच्छे नहीं आए तो उन्होंने आमसी नर्सिंग का एक्जाम दिया और बहुत से ब को मिला के यह मोग टेस्ट बनाया है तो अगर आप 2022 के लिए प्रिपार करने तो एक बार इस टेस्ट को देखे देखे और यह फर्स्ट बायो के फर्स्ट यूनिट की टेस्ट है सो इसमें मैंने एम्स और नीट दोनों के लेवल का कोशन पेपर बना रखा है अगर आप किसी और इस एक्जाम के लिए भी तियारी करने तो एक बार इस टेस्ट को लगा के देखे कि कि बायो के कोशन हैं अगर इसका लिंक मिल जाएगा आपको इसको अठेंट करना होगा एंड आपके मार्क मेरे पास आ जाएंग और मैं आपके मार्क्स E-mail आई-टी पर भी है और मेरे टेलिग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं जोलाग एपके मार्क से अभी और आपको पता चल जाएगा क को कैसे किस तरह से पढ़ाई करनी है एंड फ्यूचर में भी आपकी हेल्प होगी तो एक या दो वीक के अंडर आपके लिए कोर्स लाया जाएगा जिसके अंदर आपको किसी भी एक नर्सिंग इंटरेंग्स एक्जाम की तियारी करनी है तो आप कर सकते हैं उस कोर्स से जहां आपको रोज रोज हर वीक में एक पीडिया जाएगा जिसमें आपके एक यूनिट बायो की एक यूनिट फीजिक्स के फीजिक्स के एक यूनिट की दो चेप्टर एंड केमिस्ट्र के यूनिट के कुछ चेप्टर दिये जाएंगे जिनको आपको हर रोज रोज करना होगा एंड हर रोज पढ़ना होगा and after that हर वीक में आपका मोग टेस्ट होगा उनसे रिलेटेड ही हर वीक में एक बार मोग टेस्ट होगा so if you are interested तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि है दी हां हमें चाहिए so that मैं अच्छी से पीडियाप बना सकूँ और हम हर वीक में एक बार एक ऐसी वीडियो बनाएंगे जहां पर हम कोशन डिस्कॉस कर रहे होंगे पीवाइक्यू क्योंकि एम्स के पीवाइक्यू जो है वो 2013 तक के मेरे पास प्रेजेंट है आफ्टर देट तो सीबीटी बेस हो गया था तो कोई पीवाइक्यू कहीं प्यों नहीं मिलते इस पार के ही मिले हैं मुझे अच्छो इस वीडियो में हम डिसकॉस करेंगे फीजिक्स के अलग बायो के अलग एंग केमिस्ट्री के अलग बायो एर केमिस्ट्री तो हमेंसाब